यहां हमने दो एलवरस टीक को अच्छे से धो के उसका चिलका निकाल के उसका आउटर स्कीन साफ करके रखना है एलवरा जेल को लीब से निकाल लिया है और उसे एक बोल में रखा है हमें एक बोल थंडा पानी लेना है उसमें एलवरा क्यूब्स को डाल के अच्छे से धो लेना है हमें अभी सारे एलवरा क्यूब्स को अच्छे से छोटे-छोटे हिस्सों में काटके चौक कर लेना है हमें चाहिए विटामिन ए कैपसूल दो एक सिट जिलाटिन जिलाटिन सिट्रीप को छोटब किष्वश्चों में काट ले जिए हमें मिकची में एलवरा जेल डाल लिए विटैमिन ए कैप्सूल और जिलाटिन स्ट्रेप्स को डालके अच्छे से मिक्सी में ग्रैंड कर ले अभी मिक्स्चर को ग्लास जार में डाल के रख लीजिए एक से दो दिन फ्रीज में रखने के बाद यह कुछ इस तरह का दिखेगा और आपी से एक से दो महिने अराम से यूज कर सकते हैं